नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको लेकर आया हूँ कृषि विज्ञान केंद्र दांता, जो बाड़मेर ज़िले के करीब 14 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर देसी बेर की खेती की गई है, मतलब यहाँ देसी बेरों के पौधे हैं। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देसी बेर है। ये अभी तक पूरी तरह से पके नहीं हैं, ये पकने के बाद मार्केट में सेल होने के लिए आ जाएंगे। और ये कई एकड़ में लगे हुए हैं, जहाँ जहाँ तक अपनी दूर दूर तक नज़र जाएगी वहाँ बेरों की खेती की हुई है, बेर है। और ये है भिंडी का पौधा, यहाँ पर भिंडी भी होती है, मिर्ची भी होती है, लाल मिर्ची होती है, टमाटर है, जैसे ये है हरे टमाटर है, देखो छोटे छोटे हैं, अभी तक पके नहीं हैं, पकने के बाद ही इनको लिया जाएगा। और अब ये सारे मिर्ची के पौधे भी हैं, एक साइड टमाटर के पौधे हैं और एक साइड मिर्ची के, भिंडी के, लाल मिर्ची के पौधे हैं। और जैसे आपको दिखा रहा हूँ, ये देखो एक मुझे एक मिर्ची दिखाई दे रही है, ये रही देखो, ये मिर्ची पकने के बाद अपने आप गिर चुकी है। और अब मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये ये ढंग से दिखाई नहीं दे रहा है आपको, तो मैं आपको दूसरे पौधे की ओर लेके चलता हूँ जहाँ ये मिर्ची लगी हुई, उसको टच करके भी दिखाता हूँ। एक मिनट, ये रही, ये है, ये देखिए, ये इसके नीचे लगी हुई है, ये रही देखिए, ये हरी मिर्ची है। और उधर एक पौधा और है, ये रहा, जिस पर दो मिर्चियाँ लगी हुई है मेरे हिसाब से एक साथ। इस पर कई मिर्चियाँ लगती है और यहाँ के लोग ले लेते हैं। ये रही, ये देखो, ये दो एक साथ मिर्चियाँ लगी हुई हैं। और अब मैं आपको लेके चलता हूँ, ये मुझे दिख रहा है कि ये लाल मिर्ची है, ये देखिए, एक उधर गिरी हुई पड़ी है, एक ये रही, देखिए ये ये लाल मिर्ची है, प्योर शुद्ध है। और ये आंवला, यहाँ आंवलों की खेती कई एकड़ ज़मीन में की हुई है, बहुत बड़े बड़े पौधे हो चुके हैं और अभी तो इस तरह ढक चुके हैं कि उसमें पत्तियां कम और पौधे पर आंवला बहुत ही ज़्यादा दिखाई दे रहा है। ये यहाँ खुद खेती की हुई है और यहाँ की देसी खेती, कुछ समय पहले यहाँ पर पानी की कमी हुआ करती थी, तब नहीं हुआ करता था, अब तो बहुत यहाँ खेती होती है, हर चीज़ की होती है, अनार से लेकर हर चीज़ की होती है। और ये है देखो, ये किसान भाई है जो ले रहे हैं यहाँ से आंवला तोड़ तोड़ के बाल्टी में डाल रहे हैं। ये बाल्टी भरी हुई है, देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये पूरी बाल्टी भरी हुई है। इसको पूरा भर कर फिर मार्केट में बेचने के लिए लेके जाएगा यहाँ से। और जहाँ तक अपनी नज़र जाएगी, ये देखो, ये सब आंवलों के पौधे हैं। इसके पीछे बेर है, साइड में अनार के भी पौधे हैं और भिंडी, टमाटर, लाल मिर्ची जैसे कई हज़ारों यहाँ पौधे हैं। खजूर के भी पौधे हैं जो अभी तक छोटे हैं, बड़े नहीं हुए हैं। और ये है राजस्थान की प्योर नस्ल की थार पारकर गाय कहा जाता है इसको। ये गाय यहाँ अभी तक तो दो ही हैं, एक गाय है और एक गाय की बछड़ी है। और ये टिन सेट बना रखा है गायों के लिए और सिरोही नस्ल की बकरियों के लिए। यहाँ सिरोही नस्ल की बकरियाँ कम मात्रा में लाई गई थी, अब तो ज़्यादा हो चुकी है। और ये सिरोही नस्ल का बकरा है जो मेरे हिसाब से यहाँ एक ही है। ये देखो, ये इसकी ये इसकी हाइट है, और ये सारी देखो, कुछ बैठी है, कुछ घूम रही है। ये सारी सिरोही नस्ल की बकरियां हैं जो कुछ इसमें बैठी है, कुछ खड़ी है, कुछ घूम रही है। और ये उनके बच्चे हैं जो अलग रखे गए हैं। इनको अलग इसलिए रखा जाता है क्योंकि इसके दूध की गुणवत्ता बहुत अधिक होती है और बच्चे इस दूध को सारा पी ना जाए, इसलिए ये कुछ बड़े बकरे हैं जिनको अलग रखा गया है, कुछ छोटे बकरे हैं जिसको अलग रखा गया है। पर ये अभी तक बच्चों में आते हैं, इसलिए इनको अलग पैक करके रखा जाता है क्योंकि यह अभी तक बकरियों के दूध पर ही पल रहे हैं, कम चारा खाते हैं तो इसलिए दूध पर भी रखा जाता है। और ये इसके पास ही जो है उसमें बिल्कुल छोटे बच्चे जिसके जो कम महीनों के होते हैं वो रखे गए हैं। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी भार वाले, अच्छी गुणवत्ता वाले बकरे हैं। राजस्थान में सबसे अच्छी ब्रीड इसे सिरोही नस्ल की बकरियां ही मानी जाती है। मैं भी अपने किसी अजीज मित्र के साथ यहाँ घूमने आया था तो सोचा आप तक भी ये जानकारी पहुँचा दूँ। यहाँ की नस्ल बहुत ही अच्छी नस्ल की बकरियाँ होती है। और ये बकरा जो खड़ा है इसकी हाइट करीब दो से ढाई फीट होगी। यदि आप गोट फार्म हाउस खोलना चाहते हैं तो आप सिरोही नस्ल की बकरियों का भी उपयोग करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।